Hello friends, welcome to Steno Help PP. Friends, SSC के प्रीवियस एग्जाम में पूछे गए क्वेश्चन की सीरीज़ में आज हम लेकर आए हैं इंडस वैली सिविलाइजेशन से रिलेटेड क्वेश्चंस। तो आप वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन है, सिंधु घाटी सभ्यता संबंधित है। तो फ्रेंड्स, जो सिंधु घाटी सभ्यता थी वो आद्य ऐतिहासिक युग से संबंधित है, तो इसका ऑप्शन भी सही हो जाएगा। आद्य ऐतिहासिक युग वह युग होता है जिसमें मानव को लिपि का ज्ञान तो था, लेकिन इसे अभी तक पढ़ा नहीं जा सकता था। क्वेश्चन है, हड़प्पा सभ्यता की जानकारी का प्रमुख स्रोत है। तो जो हड़प्पा सभ्यता की हमें जानकारी मिलती है उसका प्रमुख स्रोत पुरातात्विक खुदाई है, तो इसका ऑप्शन सी सही हो जाएगा, पुरातात्विक खुदाई। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हड़प्पा सभ्यता की खोज किस वर्ष हुई? तो फ्रेंड्स, जो हड़प्पा सभ्यता की खोज थी वो आपकी 1921 में की गई है। अगर आपसे पूछा जाता है कि इसकी खोज किसने करी थी, तो इसकी खोज दयाराम साहनी ने की थी। और अगर पूछा जाता है कि जो हड़प्पा स्थल है वो किस नदी के तट पर है, तो वो आपका रावी नदी के तट पर है। चलिए आगे बढ़ते हैं। सिंधु घाटी सभ्यता को आर्यों से पूर्व रखे जाने का महत्वपूर्ण कारक है। तो जो सिंधु घाटी सभ्यता है उसको आर्यों से पूर्व इसलिए रखा गया क्योंकि वहाँ से जो मिट्टी के पात्र थे वो पाए गए थे, इसलिए इसका ऑप्शन डी सही हो जाएगा, मृदभांड। चलिए आगे बढ़ते हैं। सिंधु घाटी के निवासियों की सभ्यता को जानने का मूल स्रोत क्या है? फ्रेंड्स, जो वहाँ बर्तन, जेवर, हथियार और और भी वस्तुएं मिली थी उनसे ये पता लगाया गया कि जो ये सिंधु घाटी सभ्यता है वो कौन सी सभ्यता है, तो इसका ऑप्शन बी सही हो जाएगा, बर्तन, जेवर, हथियार और औजार। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हड़प्पा सभ्यता किस युग की थी? तो फ्रेंड्स, इसका ऑप्शन ए सही हो जाएगा, कांस्य युग की, क्योंकि जो हड़प्पा सभ्यता है इसमें ही सब सबसे पहले कांस्य का प्रयोग देखा गया था और इसे कांस्य युगीन सभ्यता भी इसी कारण से कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हड़प्पा का उत्खनन करने वाला प्रथम पुरातत्वविद जो इसके महत्व को नहीं समझ पाया था। तो फ्रेंड्स, जो हड़प्पा का जिसने पहली बार उत्खनन किया था वो थे आपके अलेक्जेंडर कनिंघम, तो इसका ऑप्शन ए सही हो जाएगा। और जो अलेक्जेंडर कनिंघम है इन्हें भारत में पुरातत्व का जनक भी कहा जाता है। ये क्वेश्चन भी एग्जाम में बहुत बार पूछा जाता है, इसलिए आप ये याद रखिएगा कि जो अलेक्जेंडर कनिंघम है वो पुरातत्व के जनक कहे जाते हैं भारत में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिंधु घाटी सभ्यता निम्नलिखित में से किस सभ्यता के समकालीन नहीं थी? तो फ्रेंड्स, जो सिंधु घाटी सभ्यता थी वो जो यहाँ चार ऑप्शन दिए उसमें से जो मिस्र की सभ्यता, मेसोपोटामिया की सभ्यता और चीन की सभ्यता, इन सभी के समकालीन थी, लेकिन जो ग्रीक की सभ्यता थी वो इसके समकालीन नहीं थी, तो इसका ऑप्शन डी सही हो जाएगा, ग्रीक की सभ्यता।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिंधु घाटी सभ्यता के संदर्भ में कौन सा कथन सही नहीं है? तो फ्रेंड्स यहाँ पे पूछा गया है कि कौन सा कथन सत्य नहीं है। चलिए देखते हैं। सिंधु घाटी सभ्यता एक उच्च नगरीय सभ्यता थी। लोगों को लोहे की जानकारी नहीं थी। यह कहना कठिन है कि लोग किस प्रजाति से संबंधित थे। ऑप्शन डी है, लोगों को कृषि के बारे में जानकारी नहीं थी। जो इसमें कथन सत्य नहीं है वो है आपका ऑप्शन डी, लोगों को कृषि के बारे में जानकारी नहीं थी। लेकिन यहाँ देखा गया है कि लोगों लोगों को कृषि के बारे में जानकारी थी, क्योंकि यहाँ जुते हुए खेतों के साक्ष्य भी मिले थे कुछ जगहों से, जैसे कालीबंगा और रंगपुर से। तो ये ऑप्शन यहाँ पे इसका सही हो जाएगा, ऑप्शन डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हड़प्पा सभ्यता विस्तृत थी। तो जो आपकी हड़प्पा सभ्यता थी वो पंजाब, राजस्थान, गुजरात, उत्तर प्रदेश, हरियाणा, सिंधु और बलूचिस्तान तक विस्तृत थी। तो इसका ऑप्शन डी सही हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। सोरतुगई सिंधु घाटी सभ्यता किस देश में है? तो फ्रेंड जो आपका सोरतुगई है वो आपका अफगानिस्तान देश में आता है। सिंधु घाटी सभ्यता के सिर्फ दो जो स्थल थे वो अफगानिस्तान से प्राप्त हुए हैं, जिसमें से एक आपका सोरतुगई है और दूसरा आपका है मुंडी गांग। तो ये दो स्थल हैं जो अफगानिस्तान से प्राप्त हुए थे सिंधु घाटी सभ्यता के। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मोहनजोदड़ो का अर्थ है। तो ये तो आप सभी को पता होगा कि जो मोहनजोदड़ो है उसको मृतकों का टीला कहा जाता है। तो इसका ऑप्शन ए सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिंधु घाटी सभ्यता के विकसित अवस्था में निम्नलिखित में से किस स्थल से घरों में कुएं के अवशेष मिले थे? तो फ्रेंड्स जो कुएं के अवशेष थे वो आपके मोहनजोदड़ो से मिले थे। तो इसका ऑप्शन डी सही हो जाएगा, मोहनजोदड़ो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मोहनजोदड़ो का सबसे बड़ा भवन कौन सा है? तो इसका ऑप्शन बी सही हो जाएगा, जो मोहनजोदड़ो का अन्नागार है वो सबसे बड़ा भवन है। क्वेश्चन है, सिंधु घाटी सभ्यता के निम्नलिखित स्थानों में से कौन सा स्थान सिंधु नदी के किनारे पर स्थित था? तो ऑप्शन आपका यहाँ पे बी सही हो जाएगा, मोहनजोदड़ो। जो मोहनजोदड़ो था वो आपका सिंधु नदी के किनारे पर स्थित था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिंधु घाटी सभ्यता में कालीबंगा निम्नलिखित में से किसके लिए प्रसिद्ध है? तो फ्रेंड्स जो कालीबंगा है वो मिट्टी के पात्र के लिए प्रसिद्ध है, तो इसका ऑप्शन डी सही हो जाएगा। और जो आपका कालीबंगा है वो राजस्थान राज्य में स्थित है। चलिए आगे बढ़ते हैं, धौलावीरा किस राज्य में स्थित है? जो आपका धौलावीरा है वो गुजरात में स्थित है, तो इसका ऑप्शन ए सही हो जाएगा, गुजरात। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हड़प्पा काल का इनमें से कौन सा नगर तीन भागों में विभाजित था? तो फ्रेंड्स सिर्फ जो एक धौलावीरा था वही आपका तीन भागों में विभाजित था, तो इसका ऑप्शन डी सही हो जाएगा, धौलावीरा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा घग्गर एवं उसकी सहायक नदियों की घाटी में स्थित है? जो डी है वो आपका सही हो जाएगा, बनावली।
चलिए आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा स्थल सिंधु घाटी सभ्यता से संबंधित नहीं है? तो फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन का आंसर आप सभी कमेंट बॉक्स में बताइएगा। उम्मीद करती हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो में लास्ट तक बने रहने के लिए धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।